अस्सलाम वालेकुम। Mathematics ninth science chapter number three exercise 3.1। First question की स्टेटमेंट है, express each of the following numbers into scientific notations. हमारे पास नंबर्स दिए हुए हैं और हमने इन नंबर्स को क्या करना है, साइंटिफिक नोटेशंस में लिखना है। तो चलें, सबसे पहला जो पार्ट है वो है five seven zero zero, fifty seven hundred. अब देखें, साइंटिफिक नोटेशन में लिखने के लिए आपको सिंपल एक रूल याद रखना है कि जो डेसिमल पॉइंट है वो one first non zero digit के बाद होना चाहिए। अब देखें, यहाँ पे डेसिमल पॉइंट तो है ही नहीं कहीं पे, तो अगर कहीं पे डेसिमल पॉइंट ना हो तो वहाँ पे डेसिमल पॉइंट लास्ट पर होता है। अब आपको ये डेसिमल पॉइंट यहाँ नहीं चाहिए, बल्कि आपको फर्स्ट नॉन ज़ीरो डिजिट के बाद यानी कि फाइव के बाद चाहिए। तो आप क्या करेंगे, इसके जंप करवा लेंगे, वन टू थ्री, पॉइंट यहाँ से उठाकर यहाँ ले आएंगे। तो इसने कितने जंप किए, थ्री, तो हम लिखेंगे टेन रेज पावर थ्री। एक बात याद रखिएगा कि जब भी लास्ट पे पॉइंट आ जाए और एंड पे ज़ीरो लिखे हो तो वो ना लिखें तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता। तो इसका आंसर हमारे पास आ गया five point seven multiply by ten power three. ये हमने साइंटिफिक नोटेशन में लिख लिया। हम एक और पार्ट करते हैं ताकि आपको क्लियर हो जाए। सेकंड पार्ट है इसका फोर्टी नाइन। ना अब ये नंबर उसने दिया हुआ है, हमने इसको साइंटिफिक नोटेशन में लिखना है। अब कैसे साइंटिफिक नोटेशन में लिखेंगे? अगेन आपको जो पॉइंट है वो वन डिजिट के बाद आना चाहिए। देखें पॉइंट है यहाँ पे कहीं पे, कहीं पर भी पॉइंट नहीं है, तो फिर पॉइंट कहाँ पर होगा, लास्ट पर। अगर किसी नंबर में पॉइंट नहीं होता तो पॉइंट लास्ट पर होता है, और वो हम लिखते नहीं होते क्योंकि वो हमें पता होता है कि लास्ट पे पॉइंट होगा। अब देखें, हमें पॉइंट यहाँ पे नहीं चाहिए, फर्स्ट डिजिट के बाद चाहिए, फर्स्ट नॉन ज़ीरो डिजिट के बाद, मीन्स हमें फोर के बाद चाहिए। तो अगर हम पॉइंट यहाँ से यहाँ पर लाना चाह रहे हैं तो पॉइंट कितने डिजिट जंप करके आएगा, one two three four five six seven. तो हम यहाँ पर लिख लेंगे फोर पॉइंट नाइन एट और लास्ट वाले ज़ीरो लिखने की ज़रूरत नहीं है। मल्टीप्लाई टेन रेज पावर, कितने जंप थे, one two three four five six seven, ten raise power seven. तो ये हमने इसको लिख लिया साइंटिफिक नोटेशन में। अब इसका थर्ड पार्ट देखते हैं।
थर्ड वाले पार्ट में हमारे पास लिखा हुआ है nine six zero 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 and then zero zero zero. अब इसको साइंटिफिक नोटेशन में लिखना है। हम किस तरह साइंटिफिक नोटेशन में लिखेंगे? अगेन यहाँ पे कहीं पर कोई पॉइंट नहीं दिया हुआ हमें, ठीक है। तो अगर पॉइंट हमें नहीं दिया हुआ तो हम क्या करेंगे? पॉइंट लास्ट पे होता है, हमने पॉइंट लास्ट पे नहीं लाना, हमें कहाँ पे चाहिए? फर्स्ट नॉन ज़ीरो डिजिट के फ़ौरन बाद, तो पॉइंट हमें यहाँ पे चाहिए। तो अगर पॉइंट यहाँ से यहाँ पर लेके आना है तो कितने जंप करेगा पॉइंट? One two three four five six seven. तो हम इसको लिखेंगे nine point six multiply ten power seven. Last वाले ज़ीरो हम नहीं लिखा करते, तो इसका साइंटिफिक नोटेशन क्या बनेगा? Nine point six multiply ten power seven. लें जी, हमने ये क्वेश्चन भी कर लिया। अब फोर वाला पार्ट देखते हैं। इसका फोर पार्ट है हमारे पास four one six point nine. अब हमने इसको साइंटिफिक नोटेशन में लिखना है। अब देखें पॉइंट हमारे पास लिखा हुआ है, अगर यहाँ पे भी पॉइंट ना होता तो पॉइंट सबसे लास्ट पे हम कंसीडर करते। तो अब ये लिखा हुआ है four one six point nine. Four के बाद पॉइंट चाहिए हमें, फर्स्ट नॉन ज़ीरो डिजिट के फ़ौरन बाद पॉइंट चाहिए होता है तो हम लिख लेते हैं। अब आप बताएं कि हमने कितने पॉइंट्स, पॉइंट ने कितने डिजिट जंप किए हैं? वन एंड टू, तो टेन रेज पावर क्या आ जाएगी? टू। तो ये हमने इसको लिख लिया साइंटिफिक नोटेशन में। अब फोर के बाद फाइव पार्ट इसका करते हैं। फाइव नंबर है हमारे पास eight three and triple zero now. अब जी इसको, इसको हमने साइंटिफिक नोटेशन में लिखना है। अब इसको साइंटिफिक नोटेशन में लिखते हैं। अब मुझे आप लोग बताएं कि eight three zero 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 decimal point है ही नहीं, कहीं पे लिखा ही नहीं है पॉइंट, तो कहाँ पर होगा? जी यहाँ पर लास्ट पर होगा। अब देखिए पॉइंट यहाँ पर है, हमने कहाँ पे लिखना है? फर्स्ट नॉन ज़ीरो डिजिट के फ़ौरन बाद, पहले नंबर के बाद, और सॉरी पहले डिजिट के बाद एट पॉइंट थ्री। लेकिन पॉइंट यहाँ से यहाँ पर आया तो कितने जंप करके आया? वन टू थ्री फोर, तो वन टू थ्री फोर, तो हम लिखेंगे टेन रेज पावर फोर। तो ये हमने इसको लिख लिया साइंटिफिक नोटेशन में। ये फाइव पार्ट हमने सॉल्व कर लिया। अब हम सॉल्व करेंगे सिक्स पार्ट। सिक्स वाला पार्ट इसका हमें दिया हुआ है ज़ीरो पॉइंट Zero zero six four and three solution. अब इसको साइंटिफिक नोटेशन में लिखना है। अब देखें, हम इसको भी लिख लेते हैं रफ में, zero point zero zero six four three. अब देखें पॉइंट जो है वो लेफ़्ट साइड पे है। अब वन डिजिट के बाद तो है, ज़ीरो डिजिट है ना, तो वन डिजिट के बाद है, लेकिन वो ज़ीरो है। हमें नॉन ज़ीरो चाहिए, मतलब ज़ीरो के अलावा कोई डिजिट होना चाहिए। तो इसका मतलब हमें यहाँ पे पॉइंट नहीं चाहिए। पॉइंट यहाँ पे भी नहीं चाहिए क्योंकि अगेन लेफ़्ट पे ज़ीरो है, हमें यहाँ पे भी नहीं चाहिए, ज़ीरो आ जाएगा। तो फर्स्ट नॉन ज़ीरो डिजिट जो है वो सिक्स है। फर्स्ट नॉन ज़ीरो डिजिट कौन सा है? सिक्स। तो पॉइंट हमें चाहिए यहाँ पर। तो अगर पॉइंट यहाँ पे चाहिए तो पॉइंट यहाँ से कितने जंप करके वहाँ जाएगा? वन टू थ्री। तो हम यहाँ पे लिखेंगे six point four three multiply ten raise power. अब यहाँ पे एक बात याद रखिएगा, जब पॉइंट राइट साइड से लेफ़्ट साइड की तरफ आता है तो टेन की पावर जो लिखते हैं, जो टेन रेज पावर आती है वो हम लिखते हैं पॉजिटिव। लेकिन जब लेफ़्ट साइड से राइट साइड की तरफ आएगा पॉइंट तो हम टेन की पावर जो लिखते हैं वो नेगेटिव लिखते हैं। टेन की पावर क्या लिखेंगे? नेगेटिव लिखेंगे। तो कितने जंप किए हैं? वन टू एंड थ्री। तो हम यहाँ पे लिखेंगे थ्री, बट साइन कौन सा आएगा? नेगेटिव साइन आएगा। तो अब हम इसको लिखेंगे six point four three multiply ten power minus three. अब अगेन देखें, पॉइंट से पहले नॉन ज़ीरो डिजिट है, उससे पहले ज़ीरो हैं, तो शुरू वाले जितने ज़ीरो हैं, अगर डेसिमल पॉइंट आ चुका है नॉन ज़ीरो डिजिट के बाद, तो पहले वाले ज़ीरो हम नहीं लिखते क्योंकि उनका कोई फ़ायदा ही नहीं है। क्यों फ़ायदा नहीं है? देखिए, अगर मैं यहाँ पे लिखता हूँ वन, तो वन से पहले अगर मैं दो ज़ीरो लगा दूँ तब भी तो ये वन रहेगा ना। अगर आपको स्कूल में नंबर आते हैं टेन में से टू मार्क्स, तो वैसे लिखा होता है, तो इस ज़ीरो का कोई फ़ायदा होता है आपको? कोई फ़ायदा नहीं है। इसी तरह आ, अगर बाद में ज़ीरो पॉइंट के बाद ज़ीरो मीन्स टू पॉइंट ज़ीरो, तो अब ये ज़ीरो आप ना भी लिखें तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता। Means two point nine three and zero zero आगे लिखा हुआ है, तो ये आगे आप ज़ीरो ज़ीरो ना भी लिखें तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता। इसको आप सिंपली टू पॉइंट नाइन थ्री लिख सकते हैं। अब ये हमारे पास हो गए हैं सिक्स पार्ट। अब नेक्स्ट करते हैं। अब देखें जी, इसका सेवन पार्ट उसने दिया हुआ है zero point zero zero seven four. No, हम लिख लेते हैं zero point zero zero seven four. अब देखें पॉइंट यहाँ पर है, हमें फर्स्ट नॉन ज़ीरो डिजिट के बाद चाहिए। नॉन ज़ीरो मीन्स वो नॉन ज़ीरो नहीं होना चाहिए, तो वो कौन सा होगा डिजिट? वो हमारे पास होगा सेवन। तो हमें ये पॉइंट चाहिए सेवन पॉइंट फोर। तो फिर ज़ीरो कितने जंप करेगा, सॉरी पॉइंट कितने जंप करेगा? वन टू थ्री। तो हम लिखेंगे ten raise power three. But left side से जब भी पॉइंट आएगा तो हम नेगेटिव में लिखते होते हैं। तो ये हमारे पास क्या आ जाएगा? Seven point four multiply ten raise power minus three.
सेवन पार्ट हो गया। अब ऐसा करते हैं, एट वाला सॉल्व करते हैं। ऐसा करें, वीडियो को स्टॉप करें और ये ख़ुद करें। चलें जी, आप लोगों से उम्मीद है ट्राई किया होगा। जिन्होंने ट्राई नहीं किया वो देख लें। इसको हम इस तरह अगेन लिखते हैं, six zero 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 and zero zero zero. अब देखें पॉइंट नहीं है कहीं पे तो लास्ट पे होगा। अब पॉइंट यहाँ पे नहीं चाहिए, फर्स्ट नॉन ज़ीरो डिजिट के बाद चाहिए, तो हमें पॉइंट चाहिए सिक्स के बाद यहाँ पर। तो अब पॉइंट ने यहाँ से यहाँ पर आना है, तो पॉइंट्स कितने जंप करेगा? One two three four five six and seven. Then six point zero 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 लिखने की ज़रूरत नहीं है, हम सिंपली लिखेंगे टेन पावर सेवन। अब देखिए पॉइंट के बाद सारे ज़ीरो आते हैं, जब पॉइंट के बाद एक्सट्रीम राइट साइड पे सिर्फ ज़ीरो हो तो वो लिखने की ज़रूरत नहीं होती। तो ये आ जाएगा six multiply ten power seven. ये आ गया seven part. Now sorry eight part. Now nine वाला देखते हैं। नाइन्थ पार्ट इसका दिया हुआ है उसने zero point zero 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 three four five six seven eight three nine and five. अब देखें जी, अब इसको हमने साइंटिफिक नोटेशन में लिखना है। तो चलें जी, यहाँ पे रफ में लिखते हैं zero point one two three four five six seven eight three nine five. अब देखें हमें first non zero digit, non zero digit first कौन सा है? थ्री। तो हमें ये लिखना है three point nine five multiply ten power. क्या आएगा, कितने जंप होंगे? One two three four five six seven eight nine. तो ये इसका आंसर आएगा three point nine five multiply ten power nine. ये तो आ गया नाइन्थ पार्ट। अब हमने करना है इसका लास्ट वन पार्ट नंबर टेन। वो हमारे पास दिया हुआ है two seven five zero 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 over zero point zero zero two five. अब हमने इसको सॉल्व करना है। सॉल्व नहीं करना, हमने बेसिकली इसको साइंटिफिक नोटेशन में लिखना है। तो देखें सिंपल साइंटिफिक नोटेशन में लिखना है, सॉल्व इसको नहीं करना। तो ये हमारे पास है two seven five zero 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 और डिनोमिनेटर में है zero point zero zero two five. अब सबसे पहले नोमिनेटर देखें, पॉइंट कहीं नहीं है तो पॉइंट लास्ट पे होगा, तो हमें पॉइंट कहाँ पर चाहिए? टू के फ़ौरन बाद टू पॉइंट सेवन फाइव, लास्ट वाले ज़ीरो नहीं लिखेंगे। मल्टीप्लाई टेन पावर, कितने जंप होंगे? One two three four five.
अब डिनोमिनेटर में देखें, पॉइंट यहाँ पर है, हमें फर्स्ट नॉन ज़ीरो डिजिट, ज़ीरो, ये भी ज़ीरो, ये भी ज़ीरो, ये है फर्स्ट नॉन ज़ीरो डिजिट, ऐसा डिजिट जो ज़ीरो ना हो। तो हमें चाहिए 2.5 मल्टीप्लाई 10 पावर। अब 10 की पावर क्या बनेगी, 1 2 3, 3 जंप हुए हैं तो 3 आ जाएगा, माइनस में नहीं आएगा, माइनस में आएगा। जब भी पॉइंट लेफ्ट, लेफ्ट से राइट आता है तो 10 पावर नेगेटिव लिखते हैं, जब भी राइट से लेफ्ट की तरफ आता है तो तब 10 की पावर पॉजिटिव लिखते हैं, याद रखिएगा ये। तो ये हमारे पास क्या आएगा, 2.75 मल्टीप्लाई 10 पावर 5 डिवाइड बाई 2.5 मल्टीप्लाई 10 की पावर माइनस थ्री। होप सो आप लोगों को समझ आई होगी। एक छोटा सा काम करना है, जब आपने ये आंसर्स लिखने हैं तो आपने इक्वल के साइन लास्ट में यूज़ करने हैं, ठीक हो गया, क्योंकि मैंने लास्ट पे भी यूज़ नहीं थी किया, वो भी कर लीजिएगा। होप सो आप लोगों को समझ आई होगी। थैंक यू, अल्लाह हाफिज़।